हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में सिन्धु घाटी सभ्यता के बारे में आपको बताने वाले हैं। सिन्धु घाटी सभ्यता से संबंधित महत्वपूर्ण बात आपको याद करवाने वाले हैं, पूरी अच्छी तरह से कॉन्सेप्ट के साथ समझाते हुए। तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें। ये सिन्धु घाटी सभ्यता सभी टॉपिकों में सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक माना जाता है, क्योंकि अक्सर एग्जाम में इससे दो या तीन क्वेश्चन हमेशा आता ही है। चाहे ssc, रेलवे, bihar daroga, बिहार पुलिस, BPSC पीटी का एग्जाम दीजिएगा तो कम से कम दो या तीन क्वेश्चन ये सिन्धु घाटी सभ्यता से आता ही है। इसलिए आप लोग सिन्धु घाटी सभ्यता को अच्छी तरह से पढ़ लें, याद कर लें और समझ लें। इस वीडियो में अंत तक आप बने रहें। हमारा चैनल आपको यदि अच्छा लगे तो हमारे इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन दबा दें। कमेंट और लाइक करना नहीं भूलें। तो चलिए हम लोग चलते हैं सिन्धु घाटी सभ्यता की ओर। तो देखिए, सिन्धु घाटी सभ्यता जो है भारत का सबसे प्राचीनतम सभ्यता है। याद रखिएगा, भारत का सबसे प्राचीनतम सभ्यता ये सिन्धु घाटी सभ्यता है। और यहाँ पर दो तरह का बात याद रखना है। भारत का सबसे प्राचीनतम नगरीय सभ्यता, नगरीय मतलब शहर वाला, शहर वाला व्यवस्था वाला जो है नगरीय सभ्यता, भारत का सबसे प्राचीनतम नगरीय सभ्यता ये सिन्धु घाटी सभ्यता। लेकिन भारत का सबसे प्राचीनतम ग्रामीण सभ्यता पूछेगा, ग्रामीण सभ्यता तो वैदिक सभ्यता या ऋग वैदिक सभ्यता याद रखिएगा। भारत का सबसे प्राचीनतम, भारत का सबसे प्राचीनतम ग्रामीण सभ्यता तो वैदिक सभ्यता, और भारत का सबसे प्राचीनतम नगरीय सभ्यता तो हमारा सिन्धु घाटी सभ्यता। या क्वेश्चन आपसे पूछे कि भारत का सबसे प्राचीनतम सभ्यता तो सिन्धु घाटी सभ्यता याद रखिएगा। सिन्धु घाटी सभ्यता आज से लगभग 2000 ईसा पूर्व पहले, आज से लगभग 2000 ईसा पूर्व पहले जो है एक क्षेत्र में बहुत सारे लोग रहते थे और अपनी जीवन का निर्वहन करते थे। जिस तरह से हम लोग जो है खेती करते हैं, हर बैल से खेत आपका जो है जोतते हैं, धान रोपते हैं, गेहूं बुनते हैं, या आपका घर बनाते हैं ईंट मकान का। हम लोग का सड़क है आवागमन करने के लिए, सड़क के किनारे आपका नाली है और नाली के ऊपर हम लोग ढक्कन देते हैं। तो उस समय के लोग भी उस समय के लोग भी इसी तरह से अपना जो है जीवन का निर्वहन कर रहे थे। लेकिन कुछ दिन के बाद उस उन लोगों का विनाश हो गया। उन लोगों का विनाश हो गया, कोई कारणवश, कुछ कारण होगा, तूफान आया होगा, कुछ विदेशी आक्रमण हुआ होगा, तो उन क्षेत्रों में रहने वाले सभी लोग आपका जो है आपका उसका समाप्त हो गया। तो बाद में बहुत साल के बाद जो है इसके बारे में पता चला कि नहीं, इस क्षेत्र में जो है आज से लगभग हजारों दो हजार साल पहले इस क्षेत्र में कुछ लोग रहते थे और उन लोगों का जीवन जो था हमारे तरह ही आपका जो है था। तो वही सभ्यता जो था वो सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना गया। सिंधु घाटी सभ्यता आखिर नाम क्यों दिया भाई? सिंधु घाटी सभ्यता ही क्यों नाम दिया गया, कोई दूसरा सभ्यता के नाम से जाना जाता? तो सिंधु घाटी सभ्यता इसको इसलिए नाम दिया गया क्योंकि इस सभ्यता के अधिकांश प्रमाण जो है, अधिकांश प्रमाण साक्ष्य जो है वो सिंधु नदी के किनारे या सिंधु नदी के सहायक नदियों के किनारे वाले क्षेत्रों में अधिकांश प्रमाण मिला है। इसलिए इस सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमें लिखित प्रमाण मिला है। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमें लिखित प्रमाण मिला है, लेकिन आज तक इसका जो लिखित प्रमाण है यानी मुहर, इसका मुहर को आज तक कोई भी इतिहासकार पढ़ नहीं पाया है। इसलिए हम लोग जो है सिंधु घाटी सभ्यता को इतिहास के किस कालखंड में अध्ययन करते हैं, तो आद्य ऐतिहासिक कालखंड, आद्य ऐतिहासिक कालखंड में हम लोग अध्ययन करते हैं, याद रखिएगा। आद्य ऐतिहासिक कालखंड में जो है सिंधु घाटी सभ्यता को रखा जाता है और अध्ययन किया जाता है। तो आपसे एग्जाम में पूछेगा सिंधु घाटी सभ्यता इतिहास के किल खंड किस कालखंड में अध्ययन किया जाता है, तो आद्य ऐतिहासिक काल। इसमें लिखित प्रमाण मिला है, लेकिन आज तक उस लिखे हुए प्रमाण को कोई पढ़ नहीं पाया है, अर्थात इसके मुहर को कोई पढ़ नहीं पाया है। इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत रखा गया है। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता दोनों सेम बात हुआ। हड़प्पा सभ्यता बोलिए या सिंधु घाटी सभ्यता बोलिए, आपका दोनों सेम बात हुआ। हड़प्पा सभ्यता इसको इसलिए नाम दिया गया क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया पहला स्थल ये हड़प्पा था।
हड़प्पा था ये पाकिस्तान में पड़ता है, एक छोटा सा क्षेत्र है, नगर है, याद रखिएगा। हड़प्पा पाकिस्तान के रावी नदी के तट पर यह स्थित है हड़प्पा, याद रखिएगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया पहला स्थल हड़प्पा था, इसलिए इसको हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। हड़प्पा का खोज 1921 में राय बहादुर दयाराम साहनी ने किया था। राय बहादुर दयाराम साहनी ने 1921 में किया था। किसके नेतृत्व में? तो जॉन मार्शल के नेतृत्व में, याद रखिएगा, जॉन मार्शल के नेतृत्व में खोज किया था। तो सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है, हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता का खोज 1921 में कौन? तो राय बहादुर दयाराम साहनी। किसके नेतृत्व में? तो जॉन मार्शल के नेतृत्व में किया था, जॉन मार्शल के नेतृत्व में किया गया था। सिंधु घाटी सभ्यता को इतिहास के किस कालखंड में रखा जाता है? तो इतिहास के आद्य ऐतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक कालखंड में रखा जाता है। लिखित प्रमाण मिला है लेकिन कोई अभी पढ़ नहीं पाया है। सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता के जितना भी लोग थे, जितना भी पुरुष, महिला, बच्चे, बुजुर्ग, जितना भी लोग थे, इस सभ्यता के सभी लोग अधिकांशतः किस धातु का प्रयोग करते थे? तो कांसा का, कांसा मिश्र धातु का प्रयोग करते थे, याद रखिएगा। इसलिए इस सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जाना जाता है। इस सभ्यता के लोग जो है किस धातु का प्रयोग करते थे? तो कांसा मिश्र धातु का प्रयोग करते थे, इसलिए इसको कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानकारी देने वाला पहला जो विद्वान था, इतिहासकार था, उसका नाम था चार्ल्स मेनन। चार्ल्स मेनन साहब पहली बार सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानकारी दिए थे। 1826 में पहली बार जानकारी दिए थे चार्ल्स मेनन साहब। लेकिन बाद में अठारह सौ तिरपन में पहली बार सर्वेक्षण जॉर्ज कर्निंघम, जॉर्ज कर्निंघम नामक एक अंग्रेज इतिहासकार जो थे उत्खनन करवाए थे। पहली बार सर्वेक्षण करवाए थे कि क्या ये बात सही है कि इस क्षेत्र में बहुत सारे लोग आज से बहुत साल पहले रहते थे। इस बात को सर्वेक्षण करवाया गया। पहली बार सर्वेक्षण कब करवाया गया? तो अठारह सौ तिरपन में। कौन करवाया था? तो जॉर्ज कर्निंघम।
जॉर्ज कनिंघम के द्वारा पहली बार सर्वेक्षण करवाया गया था, याद रखिएगा। तब उन्नीस सौ इक्कीस में सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया पहला स्थल जो था वो हड़प्पा था। कौन था? हड़प्पा था, याद रखिएगा। रावी नदी के तट पर राय बहादुर दयाराम साहनी ने जॉन मार्शल के नेतृत्व में हड़प्पा का खोज किया था, याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ तक आपको याद रखनी है, सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है और इतिहास के किस कालखंड में रखा जाता है, तो इतिहास के आद्य ऐतिहासिक कालखंड में रखा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता को। और सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अधिकांशतः किस धातु का प्रयोग करते थे, तो कांसा का, कांसा का बने हुए अधिकांश धातु जो है बर्तन वगैरह का इस्तेमाल करते थे, इसलिए इसको कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। इसके बारे में यानी सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पहली बार जानकारी कौन दिया था, तो चार्ल्स मेनन साहब 1826 में पहली बार जानकारी दिए थे। और सिंधु घाटी सभ्यता का पहला बार सर्वेक्षण कौन करवाया, तो जॉर्ज कनिंघम ने अठारह सौ तिरपन में पहली बार सर्वेक्षण करवाया। जॉर्ज कनिंघम पहली बार सर्वेक्षण कब करवाया, तो अठारह सौ तिरपन में पहली बार सर्वेक्षण कराया था, ये आपको याद रखना है। इसके बाद सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया पहला स्थल हमारा हड़प्पा था। उन्नीस सौ इक्कीस में जो है राय बहादुर दयाराम साहनी ने खोज किया था, याद रखिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता का बाद में जानकारी मिला, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बाद में जानकारी मिला, तो जानकारी मिलने के बाद सिंधु घाटी सभ्यता का कार्यकाल आपका जो है बताया गया कि कब से कब तक चला गया, चला था। सिंधु घाटी सभ्यता कब से कब तक चला था, इसका एक निश्चित समय बताया गया। तो वह समय क्या था, 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक इसका जो है समय निश्चित किया गया। कार्बन डेटिंग पद्धति के द्वारा, अर्थात सी चौदह के द्वारा, कार्बन डेटिंग सी चौदह पद्धति के द्वारा जो है इसका इस्तेमाल किया गया। और कार्बन डेटिंग यानी सी चौदह, कार्बन चौदह पद्धति के द्वारा जो है इस्तेमाल कर जो है इसका कार्यकाल 2500 से 1750 ईसा पूर्व तक बताया गया सिंधु घाटी सभ्यता का कार्यकाल, याद रखिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता का टोटल एरिया जो था, कुल क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर, याद रखिएगा कुल क्षेत्रफल। और इसका आकृति कैसा था, तो त्रिभुजाकार था। सिंधु घाटी सभ्यता का आकृति कैसा था, त्रिभुजाकार, त्रिकोणीय, याद रखिएगा त्रिकोणीय आकार। त्रिभुज जो हम लोग का होता है ना ट्रायंगल, पढ़े होंगे आपको जो है ज्योमेट्री में ट्रायंगल, तो इसी प्रकार का जो है त्रिकोण, त्रिकोणमितीय यानी आपका त्रिभुजाकार ये सिंधु घाटी का क्षेत्रफल जो था वो फैला हुआ था।
और कुल क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर था। बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर इसका कुल एरिया फैला हुआ था। और उत्तर से दक्षिण तक की कुल लंबाई ग्यारह सौ किलोमीटर और पूरब से पश्चिम तक कुल लंबाई सोलह सौ किलोमीटर था। याद रखिएगा, जितना भी बात आपको बता रहे हैं सारी बात आप अच्छी तरह से दिमाग में रख लीजिए। कल के आपका जो है, कल के इंतजार में नहीं रहिए कि अगला बार फिर वीडियो देखेंगे और फिर याद कर लेंगे। तो ऐसा आपका दिमाग में सोच कभी मत रखिए। यदि आप एग्जाम जल्द से जल्द आपका निकालना चाहते हैं, क्वालिफाई करना चाहते हैं, नौकरी लेना चाहते हैं, तो जो समय जो समय में आप वीडियो देख रहे हैं वही समय में उस वीडियो के माध्यम से पूरा कंप्लीट करने का कोशिश करिए, पूरा याद करने का कोशिश करिए। याद रखिए, अभी तुरंत आप याद करिए, मेरे साथ आपका सारी बात को आप दिमाग में रखिए। इसके बाद आपका जो है एग्जाम का समय जब नज़दीक आएगा तो वन लाइनर के माध्यम से सारा टॉपिक को आप रिवीजन कर लीजिए। तो याद रखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता का कुल क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर। और सिंधु घाटी सभ्यता की आकृति कैसी थी? त्रिभुजाकार था, त्रिकोणीय था, याद रखना है। और सिंधु घाटी सभ्यता में जो है उत्तर से दक्षिण तक की कुल लंबाई ग्यारह सौ किलोमीटर और पूरब से पश्चिम तक कुल लंबाई सोलह सौ किलोमीटर था, याद रखना है। कुल क्षेत्रफल तो बारह हजार बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण तक कुल लंबाई ग्यारह सौ किलोमीटर, याद रखिएगा। पूरब से पश्चिम तक कुल लंबाई, तो पूरब से पश्चिम तक कुल लंबाई सोलह सौ किलोमीटर था, ये आपको याद रखनी है, सोलह सौ किलोमीटर। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अधिकांशतः जो है किस फसल का उपयोग करते थे? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग गेहूं और जौ का सबसे ज़्यादा उपयोग करते थे। हालांकि चावल का इस्तेमाल भी करते थे, मक्का का इस्तेमाल भी करते थे। लगभग हम लोग जो अभी हम लोग जो है जो भी भोजन के रूप में हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो सारा चीज़ आपका सिंधु घाटी सभ्यता के लोग इस्तेमाल करते थे, लेकिन दो फसल को छोड़कर, दो फसल को छोड़कर कौन कौन? तो रागी और मरुआ, याद रखिएगा, रागी और मरुआ जो होता है इन दो फसल से आपका जो है परिचित नहीं थे उस समय। आपका जो है रागी और मरुआ से आपका उस समय के लोग परिचित नहीं थे और बाकी सारा फसल के बारे में जानकारी रखते थे, सारा फसल को उगाते थे। जैसे हम लोग खेत में आपका जो है आलू रोपते हैं, गेहूं रोपते हैं, बुनते हैं, चना रोपते हैं, दाल पैदा करते हैं, सरसों आपका पैदा करते हैं, तेलहन पदार्थ आपका जो है पैदा करते हैं। तो लगभग सारा चीज़ उस समय के लोग भी आपका जो है फसल उगाते थे और अपन जो है जीव अपना जीवन अपना जीवन को आगे निर्वहन करते थे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग। तो इसका मुख्य फसल यानी मुख्य खाद्य पदार्थ क्या था? गेहूं और जौ। याद रखना है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य खाद्य पदार्थ क्या था? गेहूं और जौ। याद रखना है। यह भारत का प्रथम नगरीय सभ्यता थी। याद रखना है, प्रथम नगरीय सभ्यता आपको बताएं, स्टार्टिंग में ही बताएं, भारत का प्रथम नगरीय यानी शहरी व्यवस्था, नगर नियोजन प्रणाली, नगर नियोजन प्रणाली था, याद रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता नगर नियोजन प्रणाली था और पक्की मिट्टी, पक्की मिट्टी का प्रमाण भी यहाँ से आपका इस्तेमाल मिला है, याद रखना है। तो आपका प्रथम नगर आपका नगर नगरीय सभ्यता था, याद रखना है। इसका समाज जो था मातृसत्तात्मक, इसका समाज कैसा था? सिंधु घाटी सभ्यता का समाज मातृसत्तात्मक था, जातिवाद नहीं था। जैसे हम लोग कहते हैं ना, जो है अलग अलग जाति में हम लोग आपका जो है बांटे हुए हैं, कोई कुशवाहा हो गया, कोई यादव हो गया, कोई मुस्लिम हो गया, सिख हो गया, ईसाई हो गया, अलग अलग आपका जो है धर्म हम लोग जो है बटा हुआ हम लोग का। तो ये उत्तर वैदिक काल के बाद हुआ। वैदिक काल में भी जातिवाद प्रचलन नहीं था और सिंधु घाटी सभ्यता के समय भी जातिवाद का प्रचलन नहीं था। ये उत्तर वैदिक काल आपका जातिवाद आया, याद रखना है। इस समय के लोग सूती वस्त्र का ज़्यादा इस्तेमाल करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग ज़्यादातर सूती वस्त्र का इस्तेमाल करते थे और सिले सिलाए कपड़े पहनते थे, याद रखना है। सिले सिलाए कपड़े पहनते थे। उस समय भी लोग आपका जो है सिले सिलाए सूती वस्त्र का इस्तेमाल करते थे, याद रखना है। सूती वस्त्र का इस्तेमाल तो आपको याद रखनी है। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता और हड़प्पा का खोज उन्नीस सौ इक्कीस में राय बहादुर दयाराम साहनी ने जॉन मार्शल के नेतृत्व में किया था। सिंधु घाटी सभ्यता को इतिहास के किस कालखंड में, तो आद्य ऐतिहासिक कालखंड के अंतर्गत रखा जाता है। किस कालखंड में अध्ययन करते हैं, तो आद्य ऐतिहासिक कालखंड के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। इसको जो है कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जाना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जाना जाता है। इसका जानकारी पहली बार कौन दिए थे? चार्ल्स मेनन साहब 1826 में दिए थे। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पहली बार जानकारी चार्ल्स मेनन 1826 में दिए थे और पहली बार सर्वेक्षण जॉर्ज कनिंघम अठारह सौ तिरपन में किए थे।
करवाए थे। पहली बार सर्वेक्षण जॉर्ज कनिंघम अठारह सौ तिरपन में। सिंधु घाटी सभ्यता का आकृति कैसा था? त्रिकोणीय, आकृति त्रिकोणीय था। और इसका कुल क्षेत्रफल कितना था? तो बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर इसका कुल क्षेत्रफल था। ये आपको याद रखनी है। बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर इसका कुल क्षेत्रफल। और उत्तर से दक्षिण तक की कुल लंबाई ग्यारह सौ किलोमीटर, पूरब से पश्चिम, पूरब से पश्चिम तक की कुल लंबाई सोलह सौ किलोमीटर था। सिंधु घाटी सभ्यता का याद रखनी है। गेहूं और जौ फसल का ज़्यादा इस्तेमाल होता था, याद रखना है। प्रथम नगर नियोजन प्रणाली था। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या थी? तो नगर नियोजन प्रणाली। नगर नियोजन प्रणाली ये सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख विशेषता था, ये आपको याद रखना है। इसका समाज मातृसत्तात्मक, याद रखना है। इसका समाज सिंधु घाटी सभ्यता का समाज जो है किस तरह का था? मातृसत्तात्मक था। और इस सभ्यता में जातिवाद का प्रचलन था तो नहीं, जातिवाद का प्रचलन नहीं था, यह आपको याद रखनी है। और इस समय के लोग ज़्यादातर जो है किस प्रकार के वस्त्र का इस्तेमाल करते थे? तो जो है सूती कपड़ा, सूती कपड़ा से बने वस्त्र का इस्तेमाल करते थे, ये आपको याद रखना है। फिर आपको बताएं कि रागी मरुआ को छोड़कर सभी फसल को उगाते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग रागी मरुआ को छोड़कर सारा फसल उगाते थे, सारा फसल का उपयोग करते थे, याद रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पवित्र पक्षी जो था, पक्षी, पक्षी सबसे पवित्र जो है पक्षी था वो बत्तख था, याद रखना है। सबसे पवित्र पक्षी कौन था? बत्तख। और सबसे पवित्र नदी, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पवित्र नदी या सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन थी? तो आपका सिंधु नदी, याद रखना है, सिंधु नदी। और सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पवित्र जो है वृक्ष क्या था? वृक्ष, सबसे पवित्र वृक्ष तो पीपल का पेड़, पीपल के पेड़ को सिंधु घाटी सभ्यता के लोग सबसे पवित्र वृक्ष मानते थे, याद रखना है। सबसे पवित्र वृक्ष, ये तीन बात आपको यहाँ पर याद रखनी है। सबसे जो है पवित्र जो है जो है पक्षी क्या था? तो आपका पवित्र पक्षी तो बत्तख, और सिंधु नदी पवित्र नदी, और ये पीपल को सबसे पवित्र वृक्ष के नाम से जाना जाता था, याद रखना है। इसके बाद आगे आते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अधिकांशतः पशुपति शिव के बारे में चर्चा आपका जो है पशुपति शिव की पूजा करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग आपका जो है किसका ज़्यादा पूजा करते थे? तो पशुपति शिव की आपका जो है ज़्यादा पूजा करते थे, याद रखना है। यानी इस सभ्यता के लोग आपका सबसे ज़्यादा किस देवता को महत्व देते थे? तो आपका जो है शंकर भगवान, जिसको शिव भगवान के नाम से जानते हैं, उन्हीं को पशुपति शिव कहा जाता है।
तो इस सभ्यता के लोग जो है किस देवता को ज़्यादा महत्व देते थे? तो पशुपति शिव, पशुपति शिव को सबसे ज़्यादा महत्व देते थे, ये आपको याद रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता में आपका जो है ज़्यादातर कांसा मिश्र धातु का प्रयोग होता था, इसलिए तो कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जाना गया। इस सभ्यता के लोग जो है लोहा से अपरिचित थे, यानी परिचित नहीं थे। इस सभ्यता के लोग लोहा के बारे में नहीं जानते थे कि लोहा आपका जो है ऐसा लोहा एक धातु होता है जिससे अन्य सभी प्रकार के औजार बनाने में काफ़ी लाभदायक होता है, काफ़ी आसान होता है, याद रखिएगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता को लोग लोहा से अपरिचित हैं, लेकिन लोहा के बारे में जानकारी नहीं रखते थे, याद रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग, सिंधु घाटी सभ्यता का जो है सड़क जो था, सड़क सड़क याद रखिएगा, तो सारा सड़क जो है एक दूसरे को समकोणीय 90 डिग्री पर काटता था, याद रखना है, समकोणीय 90 डिग्री पर काटता था। सारी सड़कें सिंधु घाटी सभ्यता का सारी सड़कें समकोणीय थी, अर्थात 90 डिग्री पर काटती थी, याद रखनी है। लेकिन एकमात्र आपका जो है आपका स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का जिसका नाम है बनवाली। बनवाली जो है सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र स्थल है जहां की सड़कें जाली नुमा काटती थी, जहां की सड़कें एक दूसरे से कैसे मिलती थी तो जाली नुमा, याद रखना है, जाली नुमा मिलती थी। लेकिन सबसे सभी सड़कें, लगभग सभी सड़कें जो है कैसी काटती थी तो आपका जो है समकोणीय काटती थी, ये आपको याद रखनी है। सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे लंबी सड़क कहाँ था? तो सबसे लंबी सड़क मोहनजोदड़ो में था। सब सबसे लंबी सड़क जो है किस स्थल में था? तो मोहनजोदड़ो में, मोहनजोदड़ो में सबसे लंबी सड़क था। इसलिए जो है मोहनजोदड़ो में जो भी सड़क है उस सड़क को राजपथ की संज्ञा दिया गया था, राजपथ की संज्ञा दिया गया था, याद रखना है। तो राजपथ की संज्ञा दिया गया था। सबसे चौड़ी सड़कें मोहनजोदड़ो, जिसे राजपथ की संज्ञा दिया गया था, याद रखनी है। अब है सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में प्रमुख आपका जो है स्थल। तो प्रमुख स्थल के बारे में आप याद रखिएगा, प्रमुख स्थल से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता है। सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल में ये पूछेगा कि कौन सा स्थल कहाँ है या किस राज्य में है, ये आपसे पूछेगा, या किस चीज़ का प्रमाण कहाँ से मिला है, ये चीज़ आपसे ज़्यादा पूछेगा। तो याद रखिएगा दोस्तों, हम लोग थोड़ा सा फिर से आते हैं शुरू से। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। हड़प्पा का खोज राय बहादुर दयाराम साहनी उन्नीस सौ इक्कीस में जॉन मार्शल के नेतृत्व में किया गया था। सिंधु घाटी सभ्यता को इतिहास के किस कालखंड में रखा जाता है? तो आद्य ऐतिहासिक काल में रखा जाता है, आद्य ऐतिहासिक कालखंड के अंतर्गत रखा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो कांस्य सभ्यता। कांस्य युगीन सभ्यता क्यों कांस्य युगीन सभ्यता कहा जाता है? क्योंकि इस सभ्यता के अधिकांश लोग कांसा मिश्र धातु का इस्तेमाल करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पहली बार जानकारी कौन दिए थे? तो चार्ल्स मेनन साहब 1826 में दिए थे और पहली बार सर्वेक्षण जॉर्ज कनिंघम अठारह में किए थे। याद रखना है, पहली बार सर्वेक्षण अठारह में जॉर्ज कनिंघम के द्वारा करवाया गया था, ये आपको याद रखनी है। सिंधु घाटी सभ्यता का जो है कार्यकाल, तो कार्यकाल 2500 से लेकर के 1750 ईसा पूर्व तक माना जाता है। और सिंधु घाटी सभ्यता का कार्यकाल जो है किस आधार पर बताया गया? तो कार्बन डेटिंग पद्धति के आधार पर, यानी सी चौदह, कार्बन चौदह पद्धति के आधार पर बताया गया, याद रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता कुल क्षेत्रफल कितना था? बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण तक कुल लंबाई ग्यारह सौ किलोमीटर और पूरब से पश्चिम तक सोलह सौ किलोमीटर, याद रखनी है। इस सभ्यता के लोग ज़्यादातर गेहूं और जौ को ज़्यादा फसल उगाया जाता था। प्रथम नगर नियोजन प्रणाली था। प्रमुख विशेषता क्या था? नगर नियोजन प्रणाली। समाज कैसा था सिंधु घाटी सभ्यता का? तो सिंधु घाटी सभ्यता का समाज मातृसत्तात्मक था, याद रखनी है। और जातिवाद का प्रचलन था, जातिवाद का प्रचलन नहीं था, ये आपको याद रखना है। सूती वस्त्र के सिले सिलाए कपड़े पहनते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग सूती वस्त्र के सिले सिलाए कपड़े पहनते थे, याद रखनी है। और रागी मरुआ को छोड़कर बाकी सारे फसल से परिचित थे, यानी सारे फसल के बारे में जानकारी रखते थे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग। पवित्र जो है पक्षी, बत्तख, पवित्र नदी सिंधु, पवित्र वृक्ष तो पीपल। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस देवता को मानते थे? तो पशुपति शिव। पशुपति शिव को ज़्यादा महत्व देते थे, ज़्यादा महत्व देते थे। लोहा के बारे में जानकारी थे था सिंधु घाटी सभ्यता में? तो जानकारी नहीं था, लोहा के बारे में जानकारी नहीं था, याद रखनी है। सिंधु घाटी सभ्यता की सारी सड़कें कैसे काटती थी? तो समकोणीय। और कहाँ की सड़कें जालीनुमा काटती थी? तो बनवाली, बनवाली की सड़कें जालीनुमा काटती थी, ये आपको याद रखनी है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे चौड़ी सड़क कहाँ था? तो मोहनजोदड़ो में, जिसे किस नाम से जाना जाता है? तो राजपथ की संज्ञा दिया गया था। सबसे चौड़ी सड़क राजपथ जो है संज्ञा दिया गया था, वो कहाँ था? तो मोहनजोदड़ो में, याद रखना है। अब देखिए प्रमुख आपका स्थल, सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख स्थल के बारे में हम लोग देखेंगे। तो प्रमुख स्थल में पहला हड़प्पा है। कौन सा है? हड़प्पा है। तो पहले आप याद कर लीजिए हड़प्पा कहाँ है? तो ये पाकिस्तान में है। हड़प्पा कहाँ है? तो पाकिस्तान में। मोहनजोदड़ो कहाँ है? तो ये भी पाकिस्तान में है, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है।
पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है, याद रखनी है। लोथल कहाँ है? तो लोथल गुजरात में है, भारत के गुजरात राज्य में स्थित है लोथल, ये आपको याद रखनी है। लोथल कहाँ है? तो गुजरात में। चन्हुदड़ो कहाँ है? तो ये भी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है, सिंधु नदी किनारे स्थित है ये चन्हुदड़ो, ये आपको याद रखनी है। तो हड़प्पा कहाँ? तो पाकिस्तान। मोहनजोदड़ो कहाँ? पाकिस्तान। लोथल कहाँ? गुजरात। चन्हुदड़ो कहाँ? तो पाकिस्तान। चन्हुदड़ो भी कहाँ है? तो पाकिस्तान है। कलीबंगा कहाँ है? तो कलीबंगा राजस्थान में है। कलीबंगा जो है भारत के किस राज्य में है? तो आपका राजस्थान में। कलीबंगा राजस्थान में है, तो कलीबंगा तक आपको याद हो गया होगा। हड़प्पा कहाँ पर है? तो पाकिस्तान। मोहनजोदड़ो कहाँ है? तो पाकिस्तान। लोथल कहाँ है? तो गुजरात। चन्हुदड़ो कहाँ है? तो पाकिस्तान। चन्हुदड़ो कहाँ है? तो पाकिस्तान। और कलीबंगा कहाँ है? तो ये राजस्थान, भारत के राजस्थान में आपका यह स्थल स्थित है, याद रखनी है कलीबंगा। बनवाली हरियाणा में है। बनवाली कहाँ है? हरियाणा में। बनवाली भारत के किस राज्य में आपका स्थित है? तो हरियाणा में। सिन्धु घाटी सभ्यता का प्रमुख स्थल आपको बता रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्थल से ही क्वेश्चन पूछता है। bihar daroga या बिहार विधानसभा का जो आपका परीक्षा हुआ था, या बिहार पुलिस का जो परीक्षा हुआ 2020 में, 12 जनवरी 2020 को, उसमें आपका पूछा है आपका स्थल, स्थल कौन सा पूछा था? तो आपका सुरकोटदा पूछा था। सुरकोटदा जो है कहाँ पर स्थित है? सिन्धु घाटी सभ्यता का प्रमुख स्थल सुरकोटदा कहाँ है? तो सुरकोटदा गुजरात में है, ये आपको याद रखनी है। तो इसलिए आपको याद करवा रहे हैं, थोड़ा सा याद रखिएगा, एकदम अभी याद करिए, तुरंत आपका याद करिए, आपका कल के चक्कर में मत रहिए, ये आपको याद रखनी है। कल कोई आप आज तक नहीं देख पाया है, कल कल होते रहता है और आपका जो है समय निकल जाता है और स्टूडेंट लोग भी निकल जाते हैं। तो इसलिए हड़प्पा कहाँ? तो पाकिस्तान। मोहनजोदड़ो कहाँ? पाकिस्तान। लोथल कहाँ? तो गुजरात। लोथल कहाँ? गुजरात में। चन्हुदड़ो कहाँ? तो पाकिस्तान में। चन्हुदड़ो कहाँ? पाकिस्तान में। कलीबंगा कहाँ? तो कलीबंगा आपका जो है राजस्थान में, याद रखनी है। बनवाली हरियाणा में। बनवाली कहाँ? हरियाणा में। रोपड़ पंजाब में, याद रखनी है। रोपड़ कहाँ? पंजाब में। धौलावीरा जो है, धौलावीरा ये गुजरात में है, धौलावीरा गुजरात में। और सुरकोटदा भी गुजरात में। सुरकोटदा, धौलावीरा और लोथल ये तीनों आपका गुजरात में है। लेकिन आपका सुतका गेंडोर, सुतका गेंडोर पूछेगा तो सुतका गेंडोर पाकिस्तान में है। कहाँ है? पाकिस्तान में सुतका गेंडोर। रंगपुर, रंगपुर भी गुजरात में है। रंगपुर भी कहाँ है? गुजरात में है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे प्रसिद्ध स्थल गुजरात वाला जरूर याद रखिएगा। गुजरात में कौन कौन है? लोथल है, याद रखना है, धौलावीरा है, एक सुरकोटदा बताएं, सुरकोटदा याद रखना है, सुरकोटदा और रंगपुर ये गुजरात में है। लेकिन सुतका गेंडोर कहाँ है? तो सुतका गेंडोर आपका जो है पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है, याद रखनी है। पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है, ये आपको याद रखनी है। तो सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से किस जो है इतिहास के किस कालखंड में, तो आद्य ऐतिहासिक काल, कांस्ययुगीन सभ्यता कहा जाता है। पहली बार जानकारी चार्ल्स मैनन अठारह सौ छब्बीस में, पहली बार सर्वेक्षण कौन करवाया तो जॉर्ज कनिंघम अठारह सौ तिरपन में। सिंधु घाटी सभ्यता का कार्यकाल तो पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। इसका कुल क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर, उत्तर से दक्षिण तक कुल लंबाई ग्यारह सौ किलोमीटर, पूरब से पश्चिम तक कुल लंबाई सोलह सौ किलोमीटर। प्रमुख फसल गेहूं और जौ। प्रथम नगर नियोजन प्रणाली हमारा सिंधु घाटी सभ्यता था। समाज कैसा था सिंधु घाटी सभ्यता का? तो मातृसत्तात्मक था, जातिवाद प्रचलन नहीं था। यहाँ के लोग सूती वस्त्र के सिले सिलाए कपड़े पहनते थे और रागी मरुआ को छोड़कर बाकी सारा फसल आपका उगाया जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता का जो है पवित्र पक्षी कौन था? तो बत्तख। पवित्र नदी सिंधु, पवित्र वृक्ष तो पीपल, और पशुपति शिव को पूजा होता था। इस सभ्यता के लोग ज़्यादातर किसकी पूजा करते थे? तो पशुपति शिव की पूजा करते थे। यहाँ की सड़कें, यहाँ की सड़कें समकोणीय काटती थी, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता की कहाँ की सड़कें जालीनुमा काटती थी? तो आपका बनवाली, बनवाली की सड़कें जालीनुमा काटती थी। और राजपथ की संज्ञा जो दिया गया था जिस सड़क को, वो सड़क कहाँ स्थित था? तो मोहनजोदड़ो में स्थित था। ये आपको याद रखनी है। सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख स्थल में बताएं, हड़प्पा कहाँ तो पाकिस्तान, मोहनजोदड़ो कहाँ तो पाकिस्तान, लोथल कहाँ तो गुजरात, चन्हुदड़ो कहाँ तो ये भी पाकिस्तान, कलीबंगा कहाँ तो राजस्थान में, बनवाली कहाँ तो हरियाणा में, रोपड़ कहाँ है तो रोपड़ भी हमारा जो है पंजाब में है, धौलावीरा गुजरात में है, रंगपुर भी गुजरात में है, सुरकोटदा भी गुजरात में है, लेकिन सुतका गेंडोर पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है। ये आपको याद रखनी है।
इसके बाद ऐसे एग्जाम में तो नहीं पूछता है, ऐसे याद कर रख लीजिएगा आप। हड़प्पा का खोज राय बहादुर दयाराम साहनी उन्नीस सौ इक्कीस में किया था। मोहनजोदड़ो का खोज उन्नीस सौ बाईस में राखल दास बनर्जी ने किया था। लोथल का खोज उन्नीस सौ पचपन में रंगनाथ राव के द्वारा किया गया था। लोथल का खोज उन्नीस सौ पचपन में रंगनाथ राव। चन्हुदड़ो का खोज गोपाल मजुमदार ने उन्नीस सौ इकतीस में किया था। कलीबंगा का खोज बीबी लाल एवं बीके थापर उन्नीस सौ तिरपन में किया था। कलीबंगा का खोज। बनवाली का खोज रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा उन्नीस सौ पचहत्तर में किया गया था। रविंद्र सिंह बिष्ट बनवाली। रोपड़ का खोज यज्ञदत्त शर्मा उन्नीस सौ तिरपन में। इसी तरह से आगे आपका जो है खोज किया गया था। हालांकि खोज वाला आपका नहीं पूछता है, आप जो है प्रमुख स्थल कहाँ पर स्थित है वो जरूर आप याद रखिएगा। इसके बाद सिन्धु घाटी सभ्यता के संबंधित प्रमुख स्थल से कुछ मिले प्रमाण, कुछ मिले प्रमाण, कौन सा प्रमाण कहाँ से मिला है, तो याद रखिएगा। हड़प्पा से क्या क्या मिला है, तो कुम्हार का चौक, कुम्हार का चौक जो है कहाँ से, हड़प्पा से। श्रमिक आवास, श्रमिक आवास भी कहाँ से, तो हड़प्पा से। तांबा का स्केल हड़प्पा से। ईंट का बना चबूतरा भी हड़प्पा से। और पक्की मिट्टी का प्रमाण हड़प्पा से। गड्ढा की हड्डी का प्रमाण हड़प्पा से। अनाज कूटने का ओखली जो होता है, लकड़ी का ओखली, वो भी हड़प्पा से। मातृदेवी की मूर्ति, मातृदेवी की मूर्ति भी हड़प्पा से। तो क्या आप सभी याद रखिएगा? नहीं, सभी याद रखना पॉसिबल नहीं है। जो इम्पोर्टेंट है वो आपको याद रखनी है। तो इम्पोर्टेंट कौन कौन है, तो सबसे पहली आप याद रखिएगा पक्की मिट्टी। पक्की मिट्टी का प्रमाण कहाँ से, हड़प्पा से। पक्की मिट्टी का प्रमाण कहाँ से मिला है, हड़प्पा से। एक गड्ढा का हड्डी याद रखिएगा, एक मातृदेवी की मूर्ति याद रखना है। ये तीन बात, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा आपको याद करने के लिए नहीं कहते, यहीं से क्वेश्चन आपको पूछेगा। पक्की मिट्टी बहुत ज़्यादा पूछ चुका है एग्जाम में, आगे भी पूछने का बहुत ज़्यादा चांस है। तो पक्की मिट्टी का प्रमाण कहाँ से, तो पक्की मिट्टी का प्रमाण हड़प्पा से। गड्ढा की हड्डी हड़प्पा से याद रखनी है। और जो है ईंट का चबूतरा हड़प्पा से। और ये मातृदेवी की मूर्ति सबसे इम्पोर्टेंट, मातृदेवी की मूर्ति कहाँ से, तो आपका जो है हड़प्पा से। अब मोहनजोदड़ो में आइए। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहा जाता है, याद रखना है, मृतकों का टीला कहा जाता है। मृतकों का टीला इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है दफनाए हुए मनुष्य को जो दफनाया जाता था, उस दफनाए हुए चीज़ों का प्रमाण जो है सबसे ज़्यादा यहीं से मिला है। अर्थात सिन्धु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल है जहां पर सबसे अधिक लोगों को दफनाया जाता था, मरने के बाद जो दफनाया जाता है तो कहाँ पर सबसे अधिक, तो यही मोहनजोदड़ो में, जिसको मृतकों का टीला के नाम से जाना जाता है।
सिंध का बाग भी कहा जाता है, मोहनजोदड़ो को सिंध का बाग कहा जाता है, यह आपको याद रखना है। सूती वस्त्र का प्रमाण मोहनजोदड़ो से मिला है। सूती वस्त्र का प्रमाण कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। सूती वस्त्र का प्रमाण मोहनजोदड़ो से। शिव का बना स्केल मोहनजोदड़ो से। पशुपति शिव का प्रमाण मोहनजोदड़ो से। पशुपति शिव का प्रमाण यानी शंकर भगवान का मूर्ति जो है या उसका प्रमाण जो है कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। लेकिन मातृदेवी की मूर्ति कहाँ से? हड़प्पा से। मातृदेवी की मूर्ति हड़प्पा से, ये आपको याद रखनी है। मातृदेवी की मूर्ति हड़प्पा से। पशुपति शिव की मूर्ति, पशुपति शिव का आपका जो है प्रमाण ये मोहनजोदड़ो से। और एक और याद रखिएगा, कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति, कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति कहाँ से? तो ये भी मोहनजोदड़ो से। कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से मिला है, ये आपको याद रखना है। बृहद अन्नागार, बृहद स्नानागार, ये भी मोहनजोदड़ो से, बहुत इंपॉर्टेंट है। बृहद अन्नागार बहुत बार ssc में पूछा है, आगे भी पूछने का बहुत ज़्यादा चांस है। बृहद स्नानागार, बृहद अन्नागार याद रखना। अन्नागार मतलब जो है अनाज को रखने वाला एक बहुत बड़ा घर, जिसको हम लोग बृहद अन्नागार कहते हैं, उसी को बृहद अन्नागार। तो सबसे बड़ा अनाज रखने वाला घर जो है, गोदाम जो है, वो कहाँ से प्रमाण मिला है? तो मोहनजोदड़ो से। और बृहद स्नानागार मतलब जो है स्नान वगैरह करने वाला जो आपका बना होता था, वो आपका जो है बृहद स्नानागार कहा जाता था, तो वो आपका मोहनजोदड़ो से मिला है। तो यहाँ पर आपसे पूछेगा मातृदेवी की मूर्ति का प्रमाण कहाँ से? तो हड़प्पा से। पशुपति शिव की मूर्ति का प्रमाण कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति का प्रमाण कहाँ से? तो मोहनजोदड़ो से। याद रखनी है। बृहद अन्नागार, बृहद स्नानागार ये कहाँ से? तो आपका मोहनजोदड़ो से। सबसे चौड़ी सड़कें कहाँ थी? तो मोहनजोदड़ो। अब आते हैं लोथल में। तो लोथल में से आपका जो है मेसोपोटामिया की मुहरे का प्रमाण मिला है। मेसोपोटामिया का मुहर का प्रमाण कहाँ से? तो लोथल से। गेहूं पीसने वाला चक्की का प्रमाण भी कहाँ से? लोथल से। युगल समाधान, युगल समाधान मतलब एक साथ दो व्यक्तियों को दफनाने का प्रमाण, अर्थात पति पत्नी को दफनाने का प्रमाण जो है कहाँ से मिला है? तो ये आपका लोथल से मिला है, उसी को युगल समाधान कहा जाता है। या डॉकयार्ड या गोदीवाड़ा, डॉकयार्ड गोदीवाड़ा का प्रमाण यानी बंदरगाह का प्रमाण कहाँ से? तो ये लोथल से। चावल का प्रमाण कहाँ से? तो चावल का प्रमाण भी लोथल से, ये आपको याद रखनी है। तो युगल समाधान और गोदीवाड़ा याद रखना है। चावल का प्रमाण कहाँ से? तो आपका लोथल से। अब है चन्हुदड़ो, सिंगार बॉक्स का प्रमाण चन्हुदड़ो से मिला है। और ईंट पर कुत्ता के पैर का निशान, ईंट पर कुत्ता के पैर का निशान भी चन्हुदड़ो से मिला है, ये आपको याद रखनी है। कलीबंगा से एक साथ दो फसल उगाने का प्रमाण कहाँ से? कलीबंगा से। एक साथ दो फसल उगाने का प्रमाण कहाँ से मिला है? तो कलीबंगा से मिला है, ये आपको याद रखनी है। पक्की मिट्टी का स्केल, पक्की मिट्टी का प्रमाण तो हड़प्पा से, लेकिन पक्की मिट्टी का बना हुआ स्केल का प्रमाण कहाँ से? तो ये कलीबंगा से मिला है, ये आपको याद रखना है। कासे एवं कासा, कासा जो मिश्र धातु बताएं, सिन्धु घाटी सभ्यता के लोग ज़्यादा जो है कासा का इस्तेमाल करते थे, इसलिए इसको तो कांस्य युगीन सभ्यता कहा गया। तो कासा या मिट्टी की बनी चूड़ी का प्रमाण, मिट्टी की बनी चूड़ी या कासा का बना हुआ चूड़ी का प्रमाण भी कहाँ से? कलीबंगा से मिला है। अग्निकुंड एवं हवन कुंड का प्रमाण भी कहाँ से? तो यही कलीबंगा से मिला है। अग्निकुंड या हवन कुंड का प्रमाण कलीबंगा से मिला है, याद रखना है। बनवाली तो यहाँ की सड़कें जालीनुमा काटती है। गेहूं का प्रमाण रंगपुर से, गेहूं का प्रमाण कहाँ से? रंगपुर से मिला है, ये आपको याद रखनी है। तो ये आपका सिन्धु घाटी सभ्यता है दोस्त। यदि आप सिन्धु घाटी सभ्यता में जो है जितना बात आपको बताएं, इतना बात अगर आप याद रखते हैं तो आपको जो है ssc, रेलवे, bihar daroga, पीटी या मेंस हो, बिहार पुलिस, BPSC पीटी जो है इतना आपको कवर हो जाएगा। इतना से कभी भी क्वेश्चन आपसे पूछेगा तो आपसे क्वेश्चन नहीं छूट पाएगा। तो इतना आपको याद रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट एक बार आपको याद रखना है, बता देते हैं। मातृदेवी की मूर्ति कहाँ से? हड़प्पा से। पक्की मिट्टी का प्रमाण कहाँ से? हड़प्पा से। पशुपति शिव की मूर्ति, पशुपति शिव की मूर्ति मोहनजोदड़ो से, और हाथी की खोपड़ी भी मोहनजोदड़ो से। गेहूं बृहद अन्नागार या बृहद स्नानागार कहाँ से? तो मोहनजोदड़ो से। सूती वस्त्र का प्रमाण मोहनजोदड़ो से। मृतकों का टीला किसे कहा जाता है? मोहनजोदड़ो को। सिंध का बाग किसे कहा जाता है? मोहनजोदड़ो को। और इसके बाद सबसे चौड़ी सड़कें कहाँ थी? मोहनजोदड़ो में। मेसोपोटामिया की मुहरे का प्रमाण लोथल से, या लोथल से एक और याद रखिएगा, स्वास्तिक चिन्ह का प्रमाण याद रखना है। स्वास्तिक चिन्ह का प्रमाण भी कहाँ से? तो लोथल से। या कोनो भी बुक आपका जो है दूसरा बुक पढ़िएगा तो हड़प्पा भी देखा, तो दोनों जगह से मिला है। स्वास्तिक चिन्ह का प्रमाण जो है वो आपका जो है ये हड़प्पा और ये लोथल दोनों जगह से मिला है, याद रखने। युगल समाधान लोथल से, ईंट पर कुत्ता के पैर का निशान चन्हुदड़ो से, सिंगार बॉक्स चन्हुदड़ो से, एक साथ दो फसल उगाने का प्रमाण सबसे इंपॉर्टेंट कलीबंगा से, पक्की मिट्टी का स्केल कलीबंगा, कासे एवं मिट्टी की बनी चूड़ी कलीबंगा, अग्निकुंड एवं हवन कुंड कलीबंगा।
कहाँ की सड़कें जो है जालीनुमा, तो बनवाली। रंगपुर से क्या मिला है, तो आपका जो है गेहूं का प्रमाण रंगपुर से। तो इतना आपको याद रखना है। हड़प्पा कहाँ है, तो पाकिस्तान में। मोहनजोदड़ो कहाँ है, तो पाकिस्तान में। लोथल कहाँ है, तो गुजरात में। चन्हुदड़ो कहाँ है, तो पाकिस्तान में। कलीबंगा कहाँ है, राजस्थान में। बनवाली कहाँ है, तो बनवाली आपका ये हरियाणा में है। रोपड़ कहाँ है, तो पंजाब में। धौलावीरा कहाँ है, तो गुजरात में। रंगपुर कहाँ है, तो गुजरात में। सुरकोटदा कहाँ है, तो गुजरात में। और सुतका गेंडोर भी कहाँ है, तो सुतका गेंडोर आपका ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में। इसके बाद एक बात और आपको याद करवा देते हैं, याद रखना है सिंधु घाटी सभ्यता का चौहद्दी भी याद रखना है। उत्तर में कौन था, ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूरब है और ये पश्चिम है। तो उत्तर में आपका जो है हमारा मांडा है, कौन सा है, मांडा है। कहाँ, तो जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में। और दक्षिण में दैमाबाद, दक्षिण में दैमाबाद याद रखना है, दैमाबाद, दक्षिण में दैमाबाद। ये कहाँ है, तो महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में है। पूरब में कौन सा है, तो पूरब में आलमगीरपुर, आलमगीरपुर, आलमगीरपुर जो है ये उत्तर प्रदेश में है, यूपी में। और पश्चिम में सुतका गेंडोर, सुतका गेंडोर याद रखना है, सुतका गेंडोर ये आपका पश्चिम में है। ये कहाँ है, तो पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है। ये चौहद्दी भी आपको याद रखनी है। तो इतना आपको याद रखना है अच्छी तरह से। तो आज के लिए हम लोग यहीं तक रहते हैं। अगले वीडियो में एक और सबसे महत्वपूर्ण आपका जो है टॉपिक लेकर के आएंगे। तो आज के लिए यहीं तक। जय हिंद, जय भारत।